वो कहते हैं ना कि यार किताबें इंसान की सबसे बेहतरीन दोस्त होती हैं, क्योंकि जब हर कोई आपको छोड़ के चले जाता है, कभी-कभी यार आपका दोस्त भी, तो शायद वो किताबें ही हैं जो आपके काम आती हैं, जो आपको सिखाती हैं, समझाती हैं, और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो आपको बहुत कुछ पढ़ाती हैं ना। और यहाँ किताबों से मेरा मतलब सिर्फ आपकी ncert की किताब नहीं है, बट बहुत सारी ऐसी बुक्स जो आपको लाइफ में बहुत ज्यादा मोटिवेट करती हैं, एनकरेज करती हैं और कुछ बेहतर बनने के लिए हमेशा प्रेरित करती हैं, राइट। तो बच्चों वापस से स्वागत है आप सबका आपके अमेजिंग प्लेटफॉर्म यानी पीडब्ल्यू पे। और आज मैं किताबों की बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि हमारा जो टॉपिक है वो कुछ किताबी है, यानी कि हमारा जो अंदाज है वो कुछ शायराना है। और कहने का मतलब है जो टॉपिक है अपना print culture in the modern world, मजेदार है, आसान है, बेसिक है, इजी है। तो एक क्विक वे में बच्चे, एक छोटे से वे में इसके साथ हम लोग कवर करते जाएंगे इस छोटे से प्यारे से टॉपिक को। हालांकि देखिए चैप्टर बहुत बड़ा है, लेकिन इस बड़े से चैप्टर को क्रंच करके, समराइज करके एक छोटे सिनॉप्सिस में बेटा आप तक बताने के लिए वापस से आ चुका हूं भाई, आपका अपना फ्रेंड, आपका मेंटोर यार, आपका साथी, आपके सर यार कुणाल सर, या फ्रेंड कह लो, दोस्त कह लो, कुछ भी कह लो भाई। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का topic, that is print culture and the modern world. चलो तो बच्चा बाड़ी आज अपन क्या क्या पढ़ेंगे? देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है नंबर वन, क्या बात है भाई, तो हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? पहली बात हम करेंगे प्रिंटेड किताबों के बारे में, हम बात करेंगे प्रिंट से आए हुए क्रांति यानी प्रिंट रेवोल्यूशन के बारे में, हम बात करेंगे भारत के बारे में और वर्ल्ड ऑफ प्रिंट के बारे में, और लास्ट में हम खत्म करेंगे प्रिंट एंड सेंसरशिप से। तो बेटा ये एक ऐसा चैप्टर है जिससे वन मार्कर बनने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, फाइव मार्कर भी बहुत बढ़िया आते हैं और साथ ही साथ केस बेस्ड स्टडी भी आती है। तो जब केस स्टडीज की बात की जाए तो एक चीज हमेशा याद रखिएगा, मैं यहाँ पे स्पेशली बात कर रहा हूं आपके बॉक्सेस की, आपके सोर्सेस की, जो कि जरूरी है, इंपॉर्टेंट है पढ़ना, क्योंकि बहुत बार देखा गया है कि उनसे केस बेस्ड क्वेश्चंस पूछे गए। ठीक है, चलिए स्टार्ट किया जाए भाई जल्दी से हमारा आज का topic, and here we go. चलो तो अगर हम बात करें बच्चे पहले प्रिंटेड किताबों की, तो देखिए पहले प्रिंटेड किताबें, प्रिंटिंग का जो कहते हैं ना टेक्नोलॉजी, प्रिंटिंग का जो पूरा सिलसिला था वो तीन देशों से स्टार्ट हुआ था। आपके देश हैं सी जे के। सी जे के का मतलब बहुत सिंपल है, चाइना, जापान और कोरिया। ठीक है, तो कल ही मिली थी मुझसे मिस्टर, ठीक है, मिस्टर, अ, मारिया या मिसेस मारिया, कुछ भी बोल लो, ठीक है। और आज के हमारे जो मस्त वाला प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी है that started with China, Japan और कोरिया। तो है ना, बच्चे आजकल वैसे कोरियन वेब सीरीज के बहुत फैन हो रहे हैं। अगर हम बात करें बच्चे चाइना की, तो चाइना में अगर आप देखेंगे कि चाइना बहुत समय तक प्रिंटेड मटेरियल का एक लार्जेस्ट प्रोड्यूसर भी रहा है। उसके पीछे एक बेसिक सा कारण है। देखिए चाइना में क्या था कि भैया जैसे अपने यहाँ आईएएस बाबू होते हैं ना, ब्यूरोक्रेसी के लिए हायरिंग करते हैं ना, जिसको हम कहते हैं यूपीएससी, भारत का टफेस्ट एग्जाम माना जाता है कि भैया यूपीएससी में लिख लूं, कहीं लिख ना लूं, कहीं यूपीएससी में ना आ जाए। होता है ना कई बार मीम देखी होंगी, अरे वाह आज काजोल ने कौन से कलर की साड़ी पहनी, कहीं लिख ना लूं, कहीं लिख लूं भैया, कहीं यूपीएससी में ना आ जाए, है कि नहीं? कई बार इस तरीके के मीम्स आपने देखे होंगे। तो इस तरीके से भाई जो हमारा चाइना है वहां की जो ब्यूरोक्रेसी थी, कहने का मतलब है वहां पे भी सिविल सर्वेंट्स को हायर किया जाता था और उनको हायर करने के लिए एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता था।
अब एग्जाम को में पेपर को लिखने के लिए बेटा सिलेबस को कवर करने के लिए क्या चाहिए होगा? किताबें चाहिए होंगी, बुक्स चाहिए होंगी। तो ये बुक्स को पब्लिश किया जाता था और ये बुक्स काफी सारे लोग खरीदते थे। लेकिन अगर हम बात करें बच्चों यहां पे चाइना में अकॉर्डियन बुक्स बड़ी फेमस थी, ठीक है। अब चाइना के अंदर जो बुक्स थे वो किस तरीके से प्रोड्यूस की जाती थी? पेपर के ऊपर रब करके। तो दो तरीके की टेक्नोलॉजी बड़ी फेमस थी, एक तो अकॉर्डियन बुक। अच्छा, अकॉर्डियन क्या होता है? पुराने जमाने में एक इंस्ट्रूमेंट हुआ करता था। तो अगर आप किताबों को देखोगे तो किताबें क्या होती थी, इनको स्टिच किया जाता था, सिला जाता था। कैसे? देखिए बहुत सिंपल है, यहां पे हमने क्या किया है, बुक्स को फोल्ड किया, फोल्ड करके स्टिच कर दिया। तो चाइना जो है बहुत समय तक इस प्रिंटेड मटेरियल का एक बहुत बड़ा प्रोड्यूसर था। इसके बाद आती है आपके wood block printing. Wood block printing क्या होती है बच्चे? कभी मेहंदी देखी, मेहंदी लगते हुए देखिए, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, जो हमारी गर्ल्स हैं, जो आपकी मम्मी है, आप लोग कभी मेहंदी लगवाते होगे। अच्छा, आजकल क्या है, कोन आ गए मेहंदी के। इससे पहले ना अगर आप कभी जाओगे मेहंदी वाले भैया लोगों के पास जो मेहंदी लगाते हैं, उनके वैसे से लकड़ी के ना स्टैम्प्स भी होते हैं, वुड ब्लॉक्स होते हैं, उसमें बहुत सारी डिजाइन बनी होती हैं, है ना। तो कई बार उस डिजाइन के थ्रू भी वो लोग मेहंदी वगैरह लगाते हैं। कई बार आप कभी कपड़े के ऊपर जब छपाई होती है, कपड़े के ऊपर जब प्रिंट किया जाता है, तब आप देखिए तो लकड़ी के ना ऐसे डिजाइनर ब्लॉक होते हैं, ठीक है। तो इस ब्लॉक को क्या किया जाता है, कलर में डुबोया जाता है और कपड़े के ऊपर ऐसे छापा मारा जाता है, ऐसे प्रिंट किया जाता है। तो पहले के जमाने में जो बुकें थी, ठीक है, उनको भी प्रिंट करने का तकनीक का कुछ ऐसा ही था। इसको हम wood wood block printing technology के नाम से भी जानते हैं, जहां पे आपने लकड़ी का एक पर्टिकुलर पोर्शन लिया, उसमें सर्टेन डिजाइन बनाए या कुछ लेटर्स बने हैं, उसको इंक में डिप किया, डिप करने के बाद पेपर पे प्रेस किया, तो जो एक इंप्रेशन था बच्चों पेपर पे क्रिएट हो गया, राइट। तो इस तरीके की जो प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी है वो पुराने जमाने में बच्चों काफी ज्यादा पॉपुलर थी या काफी ज्यादा फेमस थी, राइट। फिर अगर हम बात करें बच्चे जो हमारे मर्चेंट्स हैं, यानी जो व्यापारी हैं, वो ऐसे प्रिंट्स प्रिंटेड इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते थे, खासकर उनको व्यापार करना है, हिसाब किताब करना है तो कैसे करेंगे, वो इसका काफी ज्यादा यूज करते थे। फिर अगर आप देखेंगे धीरे धीरे जब लोगों के पास फ्री टाइम बढ़ना स्टार्ट हुआ, लोगों ने बुकें पढ़ना स्टार्ट की। इनफैक्ट अगर हम बात करें, बहुत सारी ऐसे अमीर विमेन थी, रिच विमेन थी, जिन्होंने अपनी खुद की पोएट्रीज, खुद के पोएम्स, खुद के प्लेस पब्लिश करना स्टार्ट कर दिए। तो कहीं ना कहीं जो नया रीडिंग कल्चर बन रहा था उसने नई टेक्नोलॉजी को भी अपनी तरफ अट्रैक्ट किया। अगर आप देखोगे कि लेट नाइनटीन सेंचुरी में जो हमारा वेस्टर्न प्रिंटिंग टेक्निक्स है वो काफी इंप्रूव हुए और आपके मैकेनिकल प्रेसेस भी आने स्टार्ट हो गए। यानी कहने का बहुत सिंपल सा मतलब है कि बच्चे जब मार्केट में किसी चीज का डिमांड क्रिएट होता है तो उस डिमांड को सप्लाई करना भी जरूरी है। अभी जब धीरे-धीरे लोग ज्यादा ज्यादा न्यूज डिमांड कर रहे थे, लोग ज्यादा बुकें डिमांड कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी में भी ब्रेक थ्रू आना जरूरी है, इनोवेशन आना जरूरी है। और वो इनोवेशन आता है ग्रेजुअली बच्चों जब हम देखते हैं अलग-अलग तरीके के प्रिंटिंग प्रेसेस स्टार्ट होते हैं। फिर अगर हम बात बच्चे करें, ये आपका बहुत ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है, the oldest printed Japanese book कौन सी है? वन मार्क्स में पूछा जाता है कि ओल्डेस्ट प्रिंटेड जापानीज बुक्स कौन सी है, तो आपका आंसर क्या होगा बच्चे? डायमंड सूत्रा। देखिए हैंड प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस करने वाले जापान में थे बुद्धिस्ट मिशनरीज, जिन्होंने चाइना से इस टेक्नोलॉजी को जापान में इंट्रोड्यूस किया करीब 768 770 एडी के आसपास, ठीक है। जो ओल्डेस्ट प्रिंटेड जापानीज बुक है 868 में जिसको प्रिंट किया गया था, इसका नाम है डायमंड सूत्रा, और इसमें छह शीट्स हैं टेक्स्ट की, जिसपे मतलब टेक्स्ट लिखा गया है बच्चे, वो किताब लिखी गई है छह पन्नों पे, और यहाँ पे वुड कट इलस्ट्रेशंस यानी वुड ब्लॉक का यूज करके सुंदर सुंदर डिजाइनें बनाई गई हैं। फिर अगर हम बात करें बच्चे जो आपका विजुअल मटेरियल था, यानी कहने का मतलब है कि बहुत सारे ऐसे लोग थे जो मतलब एंटरटेनमेंट पर्पसेस से भी बहुत सारी चीजें चाहते थे, जैसे प्लेइंग कार्ड्स हो गए, ताश वगैरह हो गया, तो इसकी प्रिंटिंग भी बच्चे ग्रेजुअली स्टार्ट हो चुकी थी, राइट। तो अगर हम बात करें बहुत सारे लेट नाइनटीन सेंचुरी में आपको ऐसे पेंटिंग्स देखने को मिलेंगे जो कि एक जबरदस्त अर्बन कल्चर को डिनोट करते हैं, एक ऐसा कल्चर जहां पे लाइब्रेरीज हैं, जहां पे बुक स्टोर है और बहुत सारे प्रिंटेड मटेरियल जो है बच्चे वहां पे स्टोर्ड हैं। तो कहने का मतलब एक ऐसे कल्चर को डिनोट करते हैं जहां पे बहुत सारा बुक्स रखा हुआ है, बहुत सारी रीडिंग पब्लिक है, लोग पढ़ने के लिए आ रहे हैं, अलग अलग वैरायटी है। तो ये सारी की सारी बातें दिखाई गई थी आपकी 19वीं शताब्दी की पेंटिंग्स में। इसी सिलसिले में एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी आर्ट फॉर्म का जिक्र किया जाता है, that is उकियो। उकियो का मतलब है pictures of the floating world. तो एक आर्टिस्ट है हमारे कितागावा उतामारो, क्या नाम है इनका? कितागावा उतना मारो, यानी सिंपल सी बात है, जितना गाओगे उतना मारेंगे। ये, ये तो हिंदी ट्रांसलेशन हो गया। तो बच्चे इनका नाम था कितागावा उतामारो। तो इन्होंने एक नया खतरनाक वाला जो है आप कह सकते हैं आर्ट फॉर्म दिया था और इसका नाम था ओकियो। ओकियो का मतलब होता है pictures of the floating worlds. कहने का मतलब आपने स्टेंसिल यूज किया है कभी? स्टेंसिल, स्टेंसिल में क्या होता है, आप आउटलाइन बनाते हो, डिजाइन बनाते हो। तो बच्चे ये भी एक तरीके का ऐसा आर्ट फॉर्म था जहां पे जो ओरिजिनल प्रिंट आपने बनाया है वो धीरे धीरे डिमिनिश होने लगता था, हटने लगता था और उसकी जगह कुछ नया सा स्टेंसिल फॉर्मेट में आपको निकल के बाहर आ जाता था, राइट। तो ऐसे आर्ट फॉर्म को हम उकियो कहते थे। अब अगर हम बात करें बच्चों, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, मार्को पोलो भैया की बात करते हैं। अच्छा, मार्को पोलो क्या थे? कि इटालियन एक्सप्लोरर थे। अब ये घूम घूम करे, घूम घूम करे, घूम घूम करके इन्होंने क्या किया, ये जो वुड ब्लॉक प्रिंटिंग का टेक्नोलॉजी था ये अपने साथ यूरोप वापस ले गए, ठीक है। और जब यूरोपियंस को ये पता चला तो भैया उनकी तो आदत है कॉपी मारना, ठीक है, एक चीज पता चलनी चाहिए, जैसी पता चलेगी वैसे कॉपी मार के जो है उसके मल्टीपल लोगों तक वो इंफॉर्मेशन पहुंचा देंगे। तो अब भाई जो हमारे मार्को पोलो भैया थे, तो पोलो भैया ने पोलो मिंट निकाली, मुंह में डाली और बोला एक काम करते हैं, इस टेक्नोलॉजी को ले चलते हैं यूरोप, यहां तो बेकार ही है, है कि नहीं। तो भैया यूरोप ले गए। यूरोप में जब पता चला कि अच्छा ऐसे भी पेपर प्रिंट किया जाता है, इस तरीके से इलस्ट्रेशन बनाए जाते हैं, इस तरीके से किताबें लिखी जा सकती हैं, तो इन्होंने भी भैया वुड ब्लॉक प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर लिया। फिर अगर हम बात करें धीरे धीरे जो डिमांड थी किताबों की वो बढ़ने लगी, तो बुक सेलर्स ने क्या किया, जो बुक्स थी अपनी जो ये बना रहे थे अलग अलग देशों में इसको बेचना स्टार्ट कर दिया, ठीक है।
अब अगर आप देखें बच्चे, लेकिन जो हैंड रिटन मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं, ठीक है, मैन्युस्क्रिप्ट्स क्या होती हैं, बहुत ही फ्रेजाइल बुक्स होती हैं जिसको कई बार कॉपी किया जा रहा है। होना, होता क्या था, जो बड़े-बड़े बुक सेलर थे वो अप-, म-, ज्यादा बुक्स प्रोड्यूस करने के लिए कॉपीराइटर्स को रखते थे। कहने का मतलब है ऐसे लोग जो कि एक किताब से दूसरे किताब में कंटेंट को कॉपी करते थे। लेकिन इसमें प्रोडक्शन बहुत स्लो था क्योंकि बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस था। तो जो ह्यूज डिमांड अभी बढ़ रही है उसको कहीं ना कहीं जो आपके मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं ये सेटिस्फाई नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो यूरोप में आप देखोगे तो वुड ब्लॉक्स को बहुत वाइडली यूज करना स्टार्ट कर दिया था, कपड़े प्रिंट करने के लिए, प्लेइंग कार्ड जिसको ताश कहते हैं वो प्रिंट करने के लिए, इनफैक्ट रिलीजियस पिक्चर्स को प्रिंट करने के लिए। फाइनली यहां पे ब्रेक थ्रू आता है जोहानस गुटेनबर्ग द्वारा, जिन्होंने पहली प्रिंटिंग प्रेस को डेवलप किया 1430s में। और इसके बाद से बच्चे जो प्रिंट रेवोल्यूशन आया है, जो प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में चेंजेस आए हैं, उसने पूरी दुनिया को ट्रांसफॉर्म करके रख दिया। तो आपसे अगर ये क्वेश्चन पूछता है कि पहला ब्रेक थ्रू किसने दिया, तो पहला ब्रेक थ्रू आया है जोहानस गुटेनबर्ग के साइड से, जिन्होंने प्रिंटिंग प्रेस का डेवलपमेंट किया 1430s के अंदर। फिर अगर मैं आपसे बात करूं थोड़ा सा आगे कि गुटेनबर्ग जो थे ये स्टोन्स को पॉलिश करने के आर्ट में जो थे काफी ज्यादा मतलब जबरदस्त एकदम परफेक्ट थे। स्टोन्स वगैरह वो पॉलिश करते थे, चमकाने वमकाने का काम था बढ़िया एकदम। तो अभी इन्होंने क्या किया, उस टेक्नोलॉजी, उस टेक्नोलॉजी को उन्होंने दिमाग लगाया कि क्यों ना यार बुक्स की पब्लिशिंग में लगाया जाए। मेंटोस का ही दिमाग की बत्ती जलाई, इन्होंने बोला बहुत बढ़िया, अब इस टेक्नोलॉजी को मैं थोड़ा और इनोवेट करके, थोड़ा और इंप्रूव करके बुक्स को पब्लिश करने में, छापने में जो है लगाता हूं, ठीक है। तो जो पहली प्रिंटेड बुक थी बच्चे नए सिस्टम से, इसको कहते हैं, ये बाइबल थी जो कि क्रिश्चियनिटी की रिलीजियस बुक है। ये वन मार्क्स में क्वेश्चन आपसे पूछता है which was the first printed book, तो आंसर क्या आना चाहिए, एक बाइबल। देखिए इसकी सौ कॉपियां इन्होंने प्रिंट की थी। अच्छा, अब इसमें क्या है दिक्कत है कि भाई कुछ लोग ऐसे थे एलिट क्लास के, उनको अपनी हर एक बुक में डिजाइन चाहिए होती थी। तो इन्होंने क्या किया था, बाइबल में जो खासकर स्पेशली प्रोड्यूस्ड, अ, बुक्स थी, स्पेशली प्रोड्यूस्ड एडिशन था, खासकर उन लोगों के लिए जिन्होंने ऐसा डिमांड किया था, तो इन्होंने कुछ स्पेस खाली रख दिया था जहां पे डिजाइनें बनाई जा सकें, और इसलिए बनाई जा रही थी ताकि जो लोग हैं, जो उनके कंज्यूमर हैं, उनको फील हो कि भैया वो थोड़े डिफरेंट है और कॉमन चीज उनको नहीं चिपकाई जा रही है। तो इस प्रकार का ऑब्सेशन लोगों के पास उस टाइम बहुत ज्यादा था। अब अगर हम बात करते हैं बच्चे, तो books printed for the rich left blank spaces for decoration, तो this is what I told. तो अगर आप देखेंगे बच्चे, करीब 100 सालों के बीच में 1450 और 1550 के बीच का जो ड्यूरेशन है, जो प्रिंटिंग प्रेसेस हैं आपकी, वो यूरोप के बहुत सारे देशों में, बहुत सारे कंट्रीज में ऑलरेडी सेटअप हो चुकी थी, ठीक है। और अगर आपसे बोले कि भैया प्रिंट रेवोल्यूशन को आप डिफाइन कैसे करेंगे एक शब्द में, एक लाइन में, तो क्या है, the shift from hand printing to mechanical printing led to the print revolution. अगर आपसे पूछता है कि क्या है प्रिंट रेवोल्यूशन, तो बहुत सिंपल सी बात है, दो चीजें हैं। नंबर वन, क्या एक शिफ्ट आया यहाँ पे हैंड प्रिंटिंग से मैकेनिकल प्रिंटिंग, यानी पहले मैनुअल लेबर हो रहा था, अभी मशीन का यूज कर रहे हैं। इसके अलावा जो बढ़ती डिमांड है उसको फुलफिल करने के लिए जो आपका प्रोडक्शन बूम किया है यहाँ पे बुक्स का, वो डिफाइन करता है आपका प्रिंट रेवोल्यूशन।
चलिए अब अगर हम बात करें बच्चे तो print revolution is not only a way of producing books, ठीक है, बट इसने लोगों की जिंदगी जो है, लोगों के रिलेशनशिप्स को, इंस्टीट्यूशंस को बहुत हद तक चेंज किया। फॉर एग्जाम्पल एक सवाल आपसे पूछेगा, कहेगा एग्जाम में क्वेश्चन देगा आपको कोटेशन मार्क्स के अंदर बढ़िया सजा करके कि print created the conditions within which the French Revolution occurred, ठीक है। तो आपको सजा करके एकदम बढ़िया थाली में एक क्वेश्चन भरोसेगा कि print created the conditions within which the French Revolution occurred. अब इसमें प्रिंट का रोल समझाइए कि क्यों भैया फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ। अब इसमें आप क्या बताएंगे, आप इसमें बताएंगे जो फेमस फिलोसफर्स थे, राइटर्स थे, थिंकर्स थे, जब उनकी किताबें लोगों ने पढ़ना शुरू की तब लोगों को लगा कि भैया हमको तो पीके बनाया गया है, कहने का मतलब ये राजा हमको बेवकूफ बना रहा था, ये तो रॉन्ग नंबर है भाई, बिल्कुल रॉन्ग नंबर है। तो अब वहां पे बताओगे कि किस तरीके से उन फिलोसफर्स और थिंकर्स की जो राइटिंग थी उन्होंने लोगों को इंस्पायर किया। अब आप मेंशन कहेंगे कि उन्होंने अपनी किताबों में क्या रखा था, कौन से डिमांड्स को उन्होंने मांगा था, जैसे लिबर्टी मांगी थी, है ना, प्रॉपर एक पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट मांगा था, इक्वल राइट वोटिंग राइट्स मांगे थे, सोशल पॉलिटिकल इक्वालिटी मांगा था। तो कुछ मेजर फीचर्स थे जो वहां के फिलोसफर्स और थिंकर्स ने अपनी किताबों में आगे रखे थे। लोगों ने जब उसको पढ़ा, लोगों को रियलाइज हुआ ये बात तो बिल्कुल सही है और कहीं ना कहीं हमको आंदोलन करना चाहिए। तो कहते हैं ना, घी में आग डालने वाला काम अगर किसी ने किया है तो भाई वो आपकी किताबों ने किया है। फिर अगर हम बात करें प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन मूवमेंट की, इसके बारे में अभी हम आगे पढ़ेंगे। तो मार्टिन लूथर किंग जो थे उन्होंने क्या किया था बच्चे, एक, एक मूवमेंट स्टार्ट किया था कैथोलिक चर्च के अगेंस्ट, कैथोलिक चर्च की गलत प्रैक्टिसेस के अगेंस्ट, राइट। तो ऐसे बहुत सारे मूवमेंट्स बच्चे हमको देखने को मिलते हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर, और कहीं ना कहीं इसके पीछे जो एक बड़ा रीजन है वो ये है कि प्रिंट टेक्नोलॉजी में जब चेंज आया, जब लोगों का लिटरेसी लेवल बढ़ा, लोग ज्यादा पढ़े लिखे बने, ला-, ज्यादा किताबें पढ़नी शुरू हुई, तो उनको कहीं ना कहीं पता चला कि अभी तक तो हमारा काटा जा रहा है भाई, अभी तक तो हमारी फिरकी ली जा रही थी, असली बात तो कुछ और है, है कि नहीं। चले अब और आगे अगर मैं बढ़ूं बच्चों, तो कहीं ना कहीं जब आपका प्रोडक्शन कॉस्ट कम हुआ, ठीक है, जब आपका प्रोडक्शन कॉस्ट कम हुआ तो जो टोटल कॉस्ट है किताबों का मार्केट के अंदर वो भी कम हुआ। अब जब मार्केट में किताबों का दाम कम होगा, मार्केट में किताबें ज्यादा आएंगी, ठीक है, इनफैक्ट लोग भी ज्यादा किताबें पढ़ना स्टार्ट करेंगे। बहुत सिंपल सा लॉजिक, अगर सस्ता सामान मिलेगा तो मैं खरीदूंगा भाई, सिंपल सी बात है, उसमें मेरा बेनिफिट है, तो लोग भी ज्यादा किताबें पढ़नी शुरू करेंगे। अब अगर हम बात करें तो इससे क्या हुआ, रीडिंग का एक नया कल्चर स्थापित होने लगा, एक नया कल्चर बनने लगा, राइट। पहले क्या था कि जो हमारे रिच लोग थे, एकदम खतरनाक तरीके के अमीर लोग थे, सिर्फ वही किताबें पढ़ पाते थे, राइट, या कह सकते हैं उन्हीं को परमिशन थी किताबें पढ़ने की, और कॉमन पीपल जो थे सिर्फ रिलीजियस टेक्स्ट को जो है वो सुना करते थे, ठीक है। पहले क्या था कि सिर्फ जो अमीर लोग थे उनको परमिशन दी बुक्स पढ़ने की, उसका रीजन ये भी है कि भाई वो अफोर्ड भी कर पाते थे, बाकी कॉमन जनता अफोर्ड कर नहीं पाती थी। और बाकी अगर कॉमन पब्लिक की बात करें तो कॉमन पब्लिक जो थी हमारी वो ज्यादातर जो हमारे रिलीजियस आप कह सकते हैं स्क्रिप्चर्स हैं, जो धार्मिक स्क्रिप्चर्स हैं, उनको सुना करती थी। लेकिन अगर हम बात करें प्रिंट रेवोल्यूशन से पहले बुक्स बहुत एक्सपेंसिव थी। मैंने यही बताया आपको कि बुक्स बहुत ज्यादा क्या थी बच्चे, महंगी थी। क्यों? क्योंकि वहां पे हैंड लेबर का यूज किया जा रहा है, मैनुअल लेबर का यूज किया जा रहा है। अब जो टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो इतनी हाई है कि बेचारा कॉमन आदमी उसको अफोर्ड कर ही नहीं सकता। फिर अगर आप बात देखेंगे बच्चे, and apart from this but the transition was not simple. देखिए क्यों सिंपल नहीं था, क्योंकि अभी भी देखिए जो बुक्स पब्लिश हो रही हैं, हालांकि मार्केट में उनका दाम गिर गया, लोग ज्यादा खरीद रहे हैं, लेकिन जो पढ़ा लिखा आदमी है, जो लिटरेट आदमी है, वही उन किताबों को पढ़ पा रहा है। तो ये पहला एक प्रॉब्लम, पहले दिक्कत ये थी कि किताबें बहुत महंगी थी, बहुत एक्सपेंसिव थी, इसलिए ज्यादा लोग खरीद नहीं पा रहे थे। अब दूसरी दिक्कत ये है कि किताबें तो सस्ती हो गई, लेकिन जो उसको पढ़ने वाले लोग हैं वो पढ़े लिखे होने चाहिए, तभी वो पढ़ पाएंगे। फिर अगर हम देखें बच्चे, जो प्रिंटर्स थे उन्होंने कहीं ना कहीं जो पॉपुलर बैले हैं, बैले क्या होते हैं बच्चे, आप समझ लो पोएम है दैट आर संग, ठीक है, ऐसी लंबी लंबी पोएम्स इनको गा गा के सुनाया जाता है। Once upon a time there was a lion and lion went to jungle and never came back. मतलब ये मैं एक, एक कहानी बता रहा हूँ, ऐसी पोएम्स नहीं होती, फिलहाल जो पोएट्रीज होती हैं बच्चे बहुत अलग अलग सी होती हैं बैलेंस, ठीक है। लेकिन ये एग्जाम्पल दिया मैंने आपको कि ऐसे गा गा के सुनाते थे। पहले इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम तो था नहीं, जो स्टैंड अप कॉमेडी भी नहीं होता था उस टाइम पे कि लोग जाके देख सकें, ना ही मस्त रेस्टोरेंट्स थे कि वहाँ जाके एकदम बढ़िया बढ़िया चिल आउट करें, है ना, नाचेंगे सारी रात, ऐसे ऐसे करके डांस तो कर नहीं सकते थे, तो इनका एंटरटेनमेंट यही था भाई, ठीक है। फिर आपकी जो लोक कथाएं हैं, जो आपकी फोक टेल्स हैं बच्चे, इनको बहुत ज्यादा पिक्चर्स के साथ इलस्ट्रेट किया जाता था, सो that जो पढ़ नहीं सकते हैं वो एटलीस्ट देख करके तो समझ पाए कि चल क्या रहा है यहाँ पे, ठीक है। इनफैक्ट अगर आप देखो कि जो ओरल कल्चर है उसने धीरे धीरे प्रिंट में एंटर करना शुरू कर दिया। ओरल कल्चर का मतलब है कि जो लोग पढ़े लिखे होते थे जनरली लोग पढ़ के किताबों को दूसरे लोगों को समझाते थे। बहुत सारे ऐसे लोग थे जो गांव-गांव जाकर के कहानियां सुनाते थे, लोगों से कनेक्ट करते थे। तो ये सारी चीजें कैसे हो रही हैं, ओरली हो रही हैं, राइट। तो बच्चे कहीं ना कहीं जो ओरल कल्चर था दिस एंटर्ड प्रिंट, और जो प्रिंटेड मटेरियल था दैट वाज ओरली ट्रांसमिटेड। कहने का मतलब समझिएगा यहाँ पे बहुत ही मस्त गहराइयों वाली बात की, एकदम डीप फिलोसफी है। कहने का मतलब है कि जो ओरल कल्चर है, यानी जो पुराने जमाने की लोक कथाएं हैं, अभी उसको बुकों में पब्लिश किया जाने लगा, और ये जो पब्लिश्ड बुकें थी ये लोग बहुत सारे लोगों को पढ़ के सुनाने लगे। यानी कहानियां कहां से आई थी? ये कहानियां आई थी लोक कथाओं से। ये वो लोक कथाएं हैं जो generation by generation pass on होती आई हैं ओरली एक दूसरे को। जैसे आपके दादी नानी आपको सुनाते होंगे, है ना, बेटा हम जब छोटे थे तो हमको भूत मिला था और भूत ने हमसे कहा कि रसमलाई खिलाओ, तो हमने भूत को कहा भैया रसमलाई तो है नहीं, तो भूत ने हमको एक तेज के थप्पड़ मारा, जब थप्पड़ मारा तो हमने भूत को पटक के मारा। तो ऐसी बहुत सारी लोक कथाएं होती हैं यार, लोकल मतलब कहानियां होती हैं कि नहीं। तो ये कहानियां जो थी धीरे धीरे अभी बुकों में किताबों में पब्लिश होने लगी। लेकिन अब दिक्कत ये कि किताब वो पढ़ पाएगा जिसको किताब पढ़ना आता है, लिटरेट है। तो ऐसे लोग थे जो इन कहानियों को पढ़ के बहुत सारे लोगों को सुनाते थे। तो आप कह रह सकते हो कि जो ओरल कल्चर था वो पहले प्रिंट हुआ और फिर प्रिंट होने के बाद दोबारा से लोगों को ओरली बताया गया, राइट। चलिए फिर अगर हम बात करें बच्चों की प्रिंट की, तो प्रिंट ने एक नया world of debate and discussion open कर दिया। देखिए बहुत सिंपल सी बात है, प्रिंटेड बुक्स को हर एक ने वेलकम नहीं किया, खासकर जो हमारे राजा महाराजा थे, जो क्लर्जी वाले सोसाइटी था, उसको तो प्रिंटेड किताबें बिल्कुल पसंद नहीं थी, क्योंकि इतने सालों से जो वो लोगों का बेवकूफ बना रहे थे, लोगों का एकदम कहते हैं ना एकदम बेवकूफ बना के उनका बेवकूफी, उनको एकदम गधा बना रखा था अपनी फालतू की बातों से, तो अभी उनकी पोल खुल रही थी, है ना। तो लोगों ने अभी किताब बोल के बोला, जहां किसी क्लर्जी वाले ने कहा कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, भगवान तुमको नरक में डाल देगा, हेल में डाल देगा, किताब पढ़ोगे। सामने वाला बोले ए, झूठ बोला, झूठ बोला, झूठ बोला, झूठ बोला है, ठीक है, ए झूठ बोला है, ठीक है। तो बहुत सिंपल सी बात है। अभी पहले क्या था कि ये लोग डरा देते थे लोगों को, टैक्स भरवाते थे इनसे फालतू का। अभी जब किताबों में इनकी असलियत पब्लिश होने लगी तो लोगों को पता चला कि भैया ये सब दोगलापन है, सिंपल सी बात है, ऐसा कुछ नहीं होता, राइट। तो कहीं ना कहीं बच्चे अगर हम बात करें तो उन लोगों को लगा कि इसके चलते क्या होगा, लोगों के दिमाग में विद्रोह पैदा होगा। लोग जब पढ़ेंगे बारे में, किताबें पढ़ेंगे तो लोगों के माइंड में विद्रोह पैदा होगा, लोग रेबेलियस हो जाएंगे, लोग काफी ज्यादा क्या हो जाएंगे बच्चे, हो सकता है इररिलीजियस हो जाएं। बेटा इसको रिलीजियस होना नहीं कहते, इसको कहते हैं लोगों के दिमाग की बत्ती जल जाएगी, और अगर इनके दिमाग की बत्ती जल गई तो बेटा तुम्हारा बिजनेस फेल हो जाएगा, ये इसको डर था, ठीक है। चलिए फिर 1517 में अगर हम बात करें, जो मार्टिन लूथर किंग थे, उन्होंने करीब 95 थीसिस लिखे थे और इन्होंने रोमन कैथोलिक चर्च की बहुत सारी प्रैक्टिसेस को क्रिटिसाइज किया था। इन्होंने कहा था कि बेटा ये जो तुम फालतू के ढोंग कर रहे हो ना, और ये जो फालतू के टैक्स भरवाते हो, ठीक है, ये बिल्कुल बेकार चीज है, लोगों को पता नहीं है, इसका तुम फायदा उठा रहे हो। तब इन्होंने किताबें लिखी, लोगों को लगा हाँ भाई सही बोल रहे हैं लूथर साहब, और लूथर साहब की बात को मानना चाहिए। तो इसने एक नया विद्रोह का मूवमेंट स्टार्ट किया जिसको आप कहते हैं प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन मूवमेंट। रिफॉर्मेशन का मतलब होता है बदा-, बदलाव लाना, प्रोटेस्टेंट का मतलब होता है बेटा प्रोटेस्ट करने वाले, विद्रोह करने वाले। तो जिन लोगों ने इन विद्रोह को ज्वाइन किया, इस रिफॉर्मेशन मूवमेंट को ज्वाइन किया, वो प्रोटेस्टेंट्स कहलाते हैं, राइट, प्रोटेस्ट करने वाले, राइट बच्चों। चलिए, तो जिनको टेक्स्ट बुक्स थी, कहीं ना कहीं बच्चे इन्होंने क्या किया, प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन का बिगिनिंग किया। एंड, uh, इसके चलते जो क्रिश्चियनिटी है, आप कह सकते हैं जो रोमन कैथोलिक चर्च है, वो डिवाइड हो गया दो हिस्सों में। एक तो रोमन कैथोलिक्स कहलाते हैं, दूसरे आपके प्रोटेस्टेंट कहलाते हैं। और आज भी क्रिश्चियन धर्म के अंदर, क्रिश्चियन, अ, कम्युनिटी के अंदर बच्चे ये दोनों डिवीजन आपको देखने को मिलते हैं, राइट। चलिए आगे बात करें, लेट्स गेट फॉरवर्ड। फिर अगर हम बात करते हैं 16वीं शताब्दी में मिनोशियो जो थे, इन्होंने किताबें पढ़नी स्टार्ट की जो इनकी लोकेलिटी में अवेलेबल है, ठीक है। और फिर इन्होंने जो बाइबल का मैसेज है वो अपने हिसाब से रीइंटरप्रेट किया और अपना भगवान का एक व्यू बनाया, ठीक है। और इस तरीके से एक व्यू बनाया कि जिससे रोमन कैथोलिक चर्च काफी नाराज हो गया, गुस्सा हो गया।
है ना भाई। मिनोशियो भाई जो थे हमारे, इन्होंने अपनी किताबें पढ़ी जो लोकेलिटी में पढ़ी हुई थी, इनके आसपास अवेलेबल थी। फिर उन्होंने कहा बाइबल का जो मैसेज था उसको अपने तरीके से इन्होंने समझा, और ये इस तरीके जो मैसेज जिस तरीके से इन्होंने समझा और जिस तरीके से प्रेजेंट किया, इससे रोमन कैथोलिक चर्च नाराज हो गया। क्यों? क्योंकि रोमन कैथोलिक चर्च को तो अपोज कर रहे थे, उनके अगेंस्ट जा रहे थे, जो वो बता रहे थे वो मान नहीं रहे थे, ठीक है। तो मेनोशियो को दो बार जो है धमकी दी गई कि बेटा बंद कर दो नहीं तो मार देंगे, और अल्टीमेटली मार दिया। 1558 से जो रोमन कैथोलिक चर्च था उसने एक इंडेक्स, एक लिस्ट बनाई ऐसी किताबों की जो बिल्कुल उसके फेवर में नहीं है या उसको अपोज करती हैं, ठीक है। अगर आप देखेंगे मोस्ट पार्ट्स ऑफ यूरोप में जो लिटरेसी रेट्स थे सेवनटीन्थ और एटीन सेंचुरी में बढ़ना स्टार्ट हो गए, ठीक है। स्कूल्स और लिटरेसी जो थी कहीं ना कहीं बच्चे बढ़ना स्टार्ट हुई आपके यूरोपियन देशों में, जिसके चलते बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने कहा कि हमको ज्यादा से ज्यादा किताबें चाहिए, ठीक है। अभी वैरायटी मांगना स्टार्ट कर दिया। जो अलग-अलग फॉर्म्स ऑफ रीडिंग थे बच्चे, पहली बात तो एंटरटेनमेंट बेस्ड थे, ठीक है। तो एंटरटेनमेंट बेस्ड चीजें जो हैं जनरली आपके जो नॉर्मल रीडर्स हैं वहां तक पहुंच पा रही थी। तो अलग-अलग वैरायटी के जो साइज थे, अलग-अलग क्वालिटी के जो बुक्स थे, वो कहीं ना कहीं मार्केट में सर्कुलेट होना स्टार्ट हो गए। फिर अगर हम बात करें अर्ली एटीन सेंचुरी से जो पीरियोडिकल प्रेसेस है बच्चे, ये आपके पब्लिश होना स्टार्ट हुआ। अब ये क्या बताते थे, ये दो चीजें बताते थे। नंबर वन, एक तो करंट अफेयर्स के बारे में बताते थे, दूसरा आपका एंटरटेनमेंट रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन होती थी ये पीरियोडिकल प्रेसेस स्टार्ट करते थे या पब्लिश करते थे। बेटा वन नंबर में बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। फिर अगर हम बात करूं, बहुत सारे ऐसे जर्नल्स हैं, न्यूज़पेपर्स हैं जिन्होंने वॉर के रिलेटेड, ट्रेड के रिलेटेड बहुत सारी ऐसी इंफॉर्मेशन थी जो आगे पास ऑन की। इनफैक्ट अगर आइजैक न्यूटन की अगर आप डिस्कवरीज की बात करेंगे तो वो भी इन सारे बहुत सारे पेपर्स में पब्लिश हुई जिन्हों लोगों ने पढ़ा और जो लोग उनसे कनेक्ट कर पा रहे थे उन्होंने अप्रिशिएट भी किया, राइट। तो आप कह सकते हैं बच्चे मिड एटीन सेंचुरी तक बुक्स को जो है एक बहुत अच्छा साधन माना जाने लगा, जिससे लोगों तक जो है कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट न्यूज पहुंचे, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन पहुंचे और साथ ही साथ बच्चे उनमें अवेयरनेस पहुंचे, ठीक है। लुइस सेबेस्टियन मर्सियर के हिसाब से अगर आप बोलेंगे, एक नॉवलिस्ट थे एटीन सेंचुरी फ्रांस के, बहुत ही फेमस नॉवलिस्ट थे, तो उन्होंने कहा था कि जो प्रिंटिंग प्रेस है वो सबसे पावरफुल इंजन है प्रोग्रेस का, और पब्लिक ओपिनियन जो है बच्चे बहुत जरूरी है। एक ऐसी फोर्स है पब्लिक ओपिनियन जो डेस्पोटिज्म, डेस्पोटिज्म मतलब ऐसे राज्य को, ऐसे साम्राज्य को, ऐसे रूल को दूर भगा देगी जो किसी की बात नहीं मानता, जो अपनी मनमानी चलाता है। यानी कि उस जमाने के जो मेजर राजा वाले रूल थे, एब्सोल्यूट मोनार्कीज थी, या जो लोगों की बात को सुनते ही नहीं थे, अपनी मनमानी उन पे थोपते थे, तो ऐसे रूल्स को जो पब्लिक की पावर है, पब्लिक ओपिनियन है, वो भगा फेंकेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट पावरफुल इंजन है इस प्रोग्रेस का, इस प्रगति का, वो है आपका प्रिंटिंग प्रेस, ठीक है। तो इतने ज्यादा बच्चे कन्विंस थे प्रिंट की पावर से, उनको लगता था कि एक कलम की, कहते हैं ना, कलम की ताकत तलवार से ज्यादा होती है। मीडिया वाले जो छाप दे बेटा वो आप पे बहुत भारी पड़ सकता है, ये फैक्ट है। हम सब कुछ सीखते हैं बच्चे से। आज सोशल मीडिया में कुछ चीज वायरल होती है बच्चे, उसका इंपैक्ट बहुत लॉन्ग लास्टिंग होता है। तो इसीलिए इस बात को इन्होंने कहा था लुइस सेबेस्टियन मर्सियर ने, आपसे वन मार्क में पूछ सकता है, tremble therefore tyrants of the world, tremble before the virtual writer. किसने कहा है बेटा? कहा है लुइस सेबेस्टियन मर्सियर ने। फिर अगर आपसे बात करें यहाँ पे हिस्टोरियंस ने बहुत बार ये बात की, मैंने आपसे कहा ना कि print and the French Revolution 3 और 5 नंबर का क्वेश्चन है कि print created, uh, created the conditions within which the French Revolution occurred, ठीक है। तो पहली बात तो प्रिंट ने क्या किया कि बहुत सारे जो थिंकर्स थे उनके आइडिया को बहुत पॉपुलराइज कर दिया। अब ये आइडियाज जो थे बच्चे सुपरस्टिशन को, डेस्पोटिज्म को, ऐसे सारी जितने भी सोशल इविल्स थे इनको एक्सपोज करते थे, ठीक है। वोल्टेयर और रूसो की जो राइटिंग्स थी उनको लोगों ने पढ़ा, लोगों को एक नए नजरिया मिला बच्चे दुनिया को देखने का, और उनको पता चला कि भैया चीजों को बहुत रेशनलाइज तरीके से, साइंटिफिक तरीके से देखना चाहिए। प्रिंट ने बच्चे एक नया कल्चर क्रिएट किया डायलॉग और डिबेट का, ठीक है, जिसमें लोगों ने डिबेट करना स्टार्ट किया, डिस्कस करना स्टार्ट किया, और कहीं ना कहीं बहुत सारे सोशल रेवोल्यूशंस आप देखते हो कि हमको देखने को मिलते हैं। सेवनटीन एटीज तक आप कह सकते हो एक तरीके से इतना सारा लिटरेचर ऑलरेडी फ्रांस में पोरेन हो चुका था, जो उस समय की सरकार को मॉक करता था, मजाक उड़ाता था और उनके पूरी बातों को बताता था, राइट। तो जो प्रिंट था बच्चे, इसने कहीं ना कहीं आइडियाज को स्प्रेड करने में बहुत ज्यादा हेल्प किया एंड बहुत सारे लोगों ने इन आइडियाज को एक्सेप्ट किया और उसके हिसाब से ही बच्चे एक्ट किया। तो प्रिंट आप कह सकते हो डायरेक्टली प्रिंट ने तो लोगों के माइंड्स को शेप नहीं किया, लेकिन जो डिबेट का, डिस्कशन का एक एक तरीके से एक एरिया है वो कहीं ना कहीं बच्चे प्रिंट ने ओपन कर दिया, लोगों के दिमाग को खोलना स्टार्ट किया और ये समझाना स्टार्ट किया कि बेटा आंख बंद करके चीजों पे भरोसा करना बिल्कुल बेकार है, अपने आप से चीजों को एनालाइज करिए, रेशनलाइज करिए, उसके बाद ही कोई स्टेप उठाइए, ठीक है बच्चों। चलिए फिर अगर नाइनटीन सेंचुरी से आप देखेंगे प्राइमरी एजुकेशन कंपलसरी हो गया, तो अठारह सौ सत्तावन में एक चिल्ड्रंस के लिए स्पेशल प्रेस को सेटअप किया गया था फ्रांस में, जहां जो बच्चों के रिस्पेक्ट में बच्चे लिटरेचर किताबें प्रिंट करता था। फिर अगर आप देखेंगे जो पुरानी लोक कथाएं हैं उनको ग्रिम ब्रदर्स ने जर्मनी के अंदर बहुत ज्यादा कलेक्ट किया, जो गांव के अंदर बहुत प्रचलित कथाएं थी उनको एक नए तरीके से दुनिया के सामने लिखा। इनफैक्ट अगर हम बात करें विमेन जो थे राइटर्स भी बने और आपके बहुत इंपॉर्टेंट रीडर्स भी बने, जैसे जॉर्ज एलियट हो गए, जेन ऑस्टिन हो गए, ये बड़े फेमस विमेन राइटर्स हुए, नॉवेलिस्ट हुए अपने टाइम के। मैगजीन्स को पब्लिश किया गया, ठीक है। इनफैक्ट बहुत सारी मैगजीन्स ऐसी थी जो विमेन को ये समझाती थी कि उनका बिहेवियर कैसा होना चाहिए, घर बार कैसे संभालना चाहिए। तो ये वो लोग थे जो विमेन को आगे बढ़ना नहीं चाहते थे। नाइनटीन सेंचुरी में आप देखेंगे बहुत सारी ऐसी लेंडिंग लाइब्रेरी स्टार्ट हुई जहां पे लोग खरीदने के बजाय बुक्स को लेंड कर सकते हैं, रेंट कर सकते हैं, जो कंपैरेटिवली काफी चीपर था। और जो किसान थे, वर्कर्स थे, आर्टिसंस थे, लोअर मिडिल क्लास के लोग थे, उनके लिए एक अच्छा साधन बन गया बच्चों यहाँ पे। किस चीज के लिए भाई, सिंपल सी बात है, यहाँ पे एक अच्छा साधन बन गया पढ़ने के लिए, राइट। फिर अगर हम लोग आगे बात करें बच्चों थोड़ी सी, लेट्स मूव फर्दर, तो प्रेस की अगर हम बात करें बच्चे, लेटर केसेस में अठारहवीं शताब्दी में मेटल प्रेसेस आनी आपकी स्टार्ट हो गई, ठीक है। बहुत सारे इनोवेशंस आपको नाइनटीन सेंचुरी में भी देखने को मिलते हैं। इनफैक्ट पावर ड्रिवन प्रेस आनी स्टार्ट हो गई, सिलिंड्रिकल प्रेस को और बढ़िया बनाया था आपके रिचर्ड एम ने, ठीक है, जिसको न्यूज़पेपर प्रिंट, प्रिंट करने के लिए यूज किया जा रहा था। फिर अगर हम बात करें कलर प्रिंटिंग स्टार्ट हो गया with the development of offset press, जो कि छह कलर एक टाइम पे प्रिंट कर सकती थी। बीसवीं शताब्दी की आप देखोगे बच्चे तो इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाली जो प्रेसेस थी जहां पे पब्लिशिंग होती है वो बड़ी आपकी कॉमन हो चुकी थी, राइट।
अगर हम बात करें methods of feeding the paper improve, जो क्वालिटी ऑफ प्लेट्स थी वो बेहतर बन गई, और इनफैक्ट करें बहुत सारी फोटो इलेक्ट्रिक रील्स या इस तरीके की फिल्म आनी शुरू हो गई, जिससे अभी कलर प्रिंटिंग जो थी बच्चे काफी ज्यादा पॉपुलर हो गई, काफी ज्यादा पॉसिबल हो गई। फिर अगर हम बात करते हैं भारत की, तो भारत अगर जानेंगे आप तो बच्चे संस्कृत भाषा में, पर्शियन भाषा में बहुत पुराने जमाने से मैन्यूस्क्रिप्ट चली आ रही, किताबें हमने लिखी हैं। बट मैन्यूस्क्रिप्ट के साथ दिक्कत यह है कि बच्चे ये पहली बात तो ये है कि ये हैंडमेड पेपर पे लिखी जाती है या फिर पाम के जो बड़े बड़े पत्ते होते हैं उस पर लिखी जाती है। तब दिक्कत यह है कि जब पाम का पत्ता सूख जाएगा तो बच्चे फ्रेजाइल होकर मुड़ सकता है, टूट सकता है, खराब हो सकता है, राइट। तो एज अ रिजल्ट इनको कॉपी करना, इनको कैरी करना अपने आप में एक बहुत बड़ा टास्क था, राइट। ये कई बार बच्चे दो नंबर में, तीन नंबर में क्वेश्चन आता है। बंगाल में स्टूडेंट्स होते बच्चे, उनको लिखाया जाता था, बच्चे सिखाया जाता था, ठीक है, बहुत सिंपल सी बात है। तो अलग अलग टेक्स्ट पढ़ के आप कह सकते हैं बंगाल के अंदर लिटरेसी रेट काफी पॉपुलर था। इनफैक्ट बाटला करके एक एरिया है जो कि बहुत फेमस है बंगाल में अपनी बुक पब्लिशिंग के लिए। फिर अगर हम बात करें बच्चों यहाँ पे मिड सिक्सटीन सेंचुरी में पहली प्रिंटिंग प्रेस गोवा आई, जब पोर्तुगीज मिशनरीज उसको अपने साथ लेके आए। कैथोलिक प्रीस्ट ने पहली तमिल बुक को प्रिंट किया था 1579 में कोचीन में। 1713 में पहली मलयालम बुक प्रिंट की गई। इंग्लिश प्रेस बच्चे धीरे धीरे बढ़ने लगा, खासकर इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के आने के बाद से इसको काफी ज्यादा ग्रोथ देखने को मिलता है बच्चे। एक वीकली मैगजीन चलता था बंगाल गजट के नाम से, जिसको एडिट करते थे आपके जेम्स अगस्टस हिकी। अब इसमें दिक्कत यह थी कि भैया जो हमारे हिक्की भैया थे, ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिशियल्स की बहुत सारी जो गपशप थे, बातें थे, इसमें पब्लिश कर दिया करते थे। इसके चलते इनको बहुत बार डांट भी पड़ी थी, ठीक है। फिर अगर हम बात करें बच्चे थोड़ा सा आगे चलेंगे तो रिलीजियस इश्यूज काफी इंटेंस बन गए अर्ली नाइनटीन सेंचुरी थे। लोग जो थे बच्चे पुराने तरीके के प्रैक्टिसेस को, पुराने जमाने के तौर तरीकों को क्रिटिसाइज करने लगे। इसके चलते बहुत सारे आपको न्यूज़पेपर्स देखने को मिलेंगे, खासकर जैसे राजा राम मोहन रॉय ने, ठीक है, स्टार्ट किया था बच्चे संबद्ध कौमुदी। इसी को अपोज करने के लिए समाचार चंद्रिका स्टार्ट किया था हमारे हिंदू ऑर्थोडॉक्स सोसाइटी ने, ठीक है। तो ये दो बड़े बड़े न्यूज़पेपर्स आपको देखेंगे। इसके अलावा दो पर्शियन न्यूज़पेपर्स भी स्टार्ट हुए थे, जैसे जामे जहां नामा और शमशुल अकबर। तो बच्चे ये आपके वन मार्क क्वेश्चन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर अगर हम बात करें सेम ईयर में गुजराती न्यूज़पेपर बॉम्बे समाचार की शुरुआत हुई। देवबंद सेमिनरी फाउंड की गई थी आपके 1867 में, जहां पे मुस्लिम स्कॉलर्स को रखा गया था, तो उन्हें सिखाया जाता था किस तरीके से आपको इस्लाम धर्म फॉलो करना है, क्या क्या प्रैक्टिसेस हैं, क्या है डूंट्स है आपके, क्या डोंट्स हैं, राइट। प्रिंट ने बच्चे कहीं ना कहीं जो रिलीजियस टेक्स्ट हैं, लोकल भाषा में जो टेक्स्ट हैं, इन सबको बच्चे कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा इंकरेज किया और बहुत सारे नए नए तरीके के लोग थे जो बच्चे इन डिस्कशंस में इन्वॉल्व होना स्टार्ट हुए और कहीं ना कहीं हमारे नेशनलिस्ट मूवमेंट्स ने प्रिंट्स ने एक बहुत बड़ा रोल बच्चे अदा किया है, ठीक है। फिर अगर हम बात करें बच्चे यूरोप के अंदर अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग तरीके के बच्चे आप कह सकते हैं नॉवेल्स पब्लिश होना स्टार्ट हुए जो भारतीय लाइफस्टाइल को केटर करते हैं, भारतीय तौर तरीकों को दर्शाते हुए नॉवेल्स हैं जो कि काफी हिट होने स्टार्ट हुए। नए नए लिटरेरी फॉर्म्स आ गए, फॉर एग्जांपल लिरिक्स हो गए, शॉर्ट स्टोरीज हो गए, एसेज हो गए, पॉलिटिकल मैटर्स पे बातें हो गई, ठीक है। चीप कैलेंडर्स बच्चे बाजारों में मिलने लगे, खासकर हम बात करें इवन जो गरीब लोग थे वो भी इन कैलेंडर्स को अपने घरों के दीवारों को सजाने के लिए खरीद सकते थे।
फिर कहीं ना कहीं बच्चे जो पॉपुलर आइडियाज हैं, सोसाइटी है, कल्चर है, न्यूज़पेपर है, इन सब ने लोगों के आइडियाज को, शेप्स को, ओपिनियंस को कहीं ना कहीं बच्चे दर्शाना आप कह सकते हैं शुरू किया, फ्रेम करना स्टार्ट किया। विमेन ने भी बच्चे बहुत सारी प्रिंटिंग्स हमारी स्टार्ट की। फॉर एग्जांपल जो कंजर्वेटिव हिंदू वुमेन्स थी, उन्होंने बोला कि एक लिटरेट, उनको बोला जाता था कि अगर एक गर्ल पढ़ लिख गई है तो बच्चे विडो हो जाएगी, ठीक है। साथ ही साथ ये भी कहा जाता था मुस्लिम विमेन्स को ऐसा लगता था कि भैया अगर मुस्लिम लड़कियां पढ़ लिख गई तो बहुत करप्ट हो जाएंगी। तो इस तरीके की जो विचारधाराएं हैं बच्चे बहुत ज्यादा प्रेवलेंट होने लगी। लेकिन अगर आप देखेंगे बहुत सारी फीमेल राइटर्स हैं जिन्होंने इसको अपोज किया है, अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में दिखा है। जैसे आमार जीवन एक बहुत अच्छी बुक है बच्चे, ठीक है। राज सुंदरी देवी आपकी बहुत फेमस राइटर्स हो गई। ऐसे बहुत सारे भारतीय राइटर्स हुए, कास्ट राइटर्स हुए जिन्होंने कास्ट को मतलब कहीं ना कहीं हाईलाइट करके किताबें लिखी। जैसे आपके ज्योतिबा फुले हो गए, राइट, जिन्होंने बहुत सारे सोशल ऑप्रेसिटीज को, सोशल इश्यूज को बच्चे सामने रखा है। बंगाल में इनफैक्ट अगर हम बात करें सेंट्रल कलकत्ता के अंदर बाटला करके एंटायर एरिया जो सिर्फ बुक प्रिंटिंग के लिए माना जाता है बच्चे, आज भी बहुत फेमस है, राइट। तो कुछ मेजर फॉर्म्स हैं जो बच्चे हमको प्रिंटिंग में देखने को मिलते हैं, राइट। फिर अगर हम देखेंगे बच्चों की जो सस्ती किताबें थी वो भी कहीं ना कहीं मार्केट में मिलनी स्टार्ट हो गई। इनफैक्ट बहुत सारी लाइब्रेरीज को सेटअप किया गया था, मोस्टली ऐसे शहरों में और टाउन्स के अंदर जहां पे अगर हम देखें कि बच्चे गरीब सेक्शन ज्यादा है लेकिन पढ़ना चाहता है तो वहां पे लाइब्रेरीज काफी सारी थी। नाइनटीन सेंचुरी के अंदर अगर हम देखेंगे कास्ट डिस्क्रिमिनेशन भारत के अंदर बहुत सारे जगह बहुत ज्यादा प्रेवलेंट था और इस कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को समझाते हुए बताते हुए बहुत सारी बुकें हैं, बहुत सारी किताबें जो लिखी गई। इनफैक्ट फैक्ट्री वर्कर्स जो थे बच्चे कहीं ना कहीं अपने एक्सपीरियंसेस के बारे में लिखना चाहते थे, लाइक, लेकिन दिक्कत यह है कि इनके पास एजुकेशन कम थी तो इतना ज्यादा लिख नहीं पाए। फिर अगर हम बात करें बच्चे 1938 में काशी बाबा ने एक किताब लिखी थी छोटे और बड़े का सवाल। 1938 में बच्चे बहुत सिंपल सी बात है, जिसमें जितने भी कास्ट लिंक्स है, कास्ट डोमिनेशन है, है ना, कास्ट के बेसिस पे किस तरीके से एक्सप्लॉइटेशन किया जा रहा है, शोषण किया जा रहा है, इसको बताया गया था, ठीक है। इनफैक्ट एक और वर्कर थे, उन्होंने भी सच्ची कविताएं करके सारी पोएट्री अपनी लिखी थी, जितने भी एक्सपीरियंसेस थे उसको एक वन शॉट में कंपाइल किया था। 1930 में जो बेंगलोर के अंदर कॉटन मिल वर्कर्स थे उन्होंने भी बच्चे बहुत सारी लाइब्रेरी सेटअप की जिससे वो अपने आप को एजुकेट कर पाए। फिर अगर हम बात करेंगे बच्चों यहाँ पे हमारा आज का last topic that is censorship. देखिए सेंसरशिप बहुत कॉमन है। सेंसरशिप क्या होता है, जब आप किसी भी चीज के पब्लिशिंग पे, प्रिंटिंग पे एक रोक लगा दो। कहने का मतलब बहुत सिंपल है बच्चे कि मान लीजिए पहले क्या था कि जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी था उसने सेंसरशिप लॉज लेके आई, जिससे क्या हुआ कि ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट आप कुछ भी पब्लिक करने, कुछ भी पब्लिश करने से पहले उसको पूछना जरूरी है। अगर कुछ भी उनके अगेंस्ट हुआ तो आप उसको पूछ नहीं पाओगे या फिर उसको पब्लिश भी नहीं कर पाओगे, राइट। फिर अगर हम बात करें बच्चे सेंसरशिप की, अगर हम बात करते हैं, कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट ने कुछ रेगुलेशंस पास किए थे प्रेस की फ्रीडम को कंट्रोल करने के लिए। हालांकि 1835 में जो विलियम बेंटिक थे उन्होंने इन लॉज को रिवाइज किया था। फिर थॉमस मैकॉले की अगर हम बात करें तो उन्होंने फिर से नए रूल्स बनाए और दोबारा से जो फ्रीडम थी उसको रिस्टोर किया प्रेस की। लेकिन ये सारी चीजें अठारह की जब क्रांति आई बच्चे, उसके बाद चेंज हो गई, बिकॉज ब्रिटिश सरकार ये नहीं चाहती थी कि कोई भी भारतीय भाई जो है ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट आवाज उठाए। अगर हम 1878 की बात करें, 1878 की, तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट ने क्या किया, लोकल भाषा में कोई भी ऐसा एक्ट या कोई भी ऐसा बुक अगर पब्लिश किया गया जो ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट है, तो बच्चे ऐसे बुक्स को इमीडिएटली बंद किया जाएगा, पब्लिशिंग ऑफिसर्स को भी सील किया जा सकता है, राइट। तो 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट बच्चे काफी इंपॉर्टेंट है, वन और टू मार्कर्स में आपसे पूछ सकता है। सरकार ने क्या किया बच्चे, एक प्रॉपर ट्रैक रखना शुरू कर दिया लोकल न्यूज़पेपर्स का। बहुत सारे ऐसे हमारे नेशनलिस्ट न्यूज़पेपर्स थे, ऐसे न्यूज़पेपर्स जो बच्चे देशभक्ति की भावनाओं को जनरेट करते थे, बताते थे, वो बढ़ने लगे कहीं ना कहीं, ठीक है। 1907 में पंजाब में जब क्रांतिकारियों पे बच्चे भगाया गया, उनको जेल में डाला गया, तो बाल गंगा तिलक, बाल गंगाधर तिलक ने एक बड़े खूबसूरत तरीके से उसको अपने पेपर्स मराठा केसरी में इसको बच्चे दर्शाया था कि किस तरीके से जो हमारे क्रांतिकारी थे उनके साथ गलत हो रहा है, उनको जबरदस्ती जेल में डाला जा रहा है। तो ऐसे बहुत सारे इंस्टेंसेस बच्चे मिलते हैं व्हेन वी टॉक अबाउट हमारे the print culture and the modern world. कहने का मतलब बहुत सिंपल है। तो छोटी सी जबरदस्त वाली क्रैश वाली क्लास में हमने क्या देखा, एकदम मस्त क्रैश वाला कोर्स वाला क्लास था, ठीक है। तो इसमें क्या समझा बच्चे कि किस तरीके से प्रिंटिंग स्टार्ट हुआ, फिर प्रिंटिंग ग्रो किया, वुड ब्लॉक प्रिंटिंग से हम लोग कहाँ हैं, जोहानिस गुटेनबर्ग के प्रिंटिंग प्रेस पे। तो जोहानिस गुटेनबर्ग ने जब मैकेनिकल प्रिंटिंग प्रेस स्टार्ट किया तो उसमें क्या हुआ बच्चे, उससे प्रोडक्शन बढ़ा, फिर धीरे धीरे बच्चे लोगों की डिमांड बढ़ी, लिटरेसी रेट्स बढ़े। फिर अगर हम बात करें भारत में भी अलग अलग तरीके से जो पोर्तुगीज मिशनरीज थे उन्होंने प्रिंटिंग प्रेस को स्टार्ट किया, भारत में भी लोगों ने अपने सब भावनाओं को लिखना स्टार्ट किया, राइट। हमारे विमेन राइटर्स आए, उनको अपोज करने वाले आए, सोशल डिबेट्स हुई बहुत सारी पुरानी प्रथाओं को लेकर, चाहे सती प्रथा हो चाहे वो चाइल्ड मैरिज हो, इसको राजा राम मोहन रॉय ने अपोज किया अपनी राइटिंग्स के थ्रू, उनके राइटिंग्स को अपोज किया भाई हमारे हिंदू ऑर्थोडॉक्सी ने, जैसे उन्होंने स्टार्ट किया था भाई आपका समाचार चंद्रिका, इसको अपोज करने के लिए। तो बच्चे ऐसे बहुत सारे मूवमेंट्स हमको देखने को मिलते हैं, बट ग्रेजुअली प्रिंट ने पूरी दुनिया में एक जबरदस्त वाला इंपैक्ट डाला और आज भी आप देखते हो बच्चे की बुक्स जो हैं रेगुलरली आपको इंस्पायर करती हैं, कंटिन्यूअसली आपको बच्चे कुछ बढ़िया करने के लिए हमेशा बताती हैं, उनको बहुत कुछ सिखाती हैं, ठीक है। तो चलिए इन किताबी बातों को आप समाप्त करते हैं। आपका टास्क ये है कि आपने लेक्चर के कॉन्सेप्ट को समझा बच्चे, एक छोटा सा समरी को समझा, अब इसको ncert से आप रीड करेंगे, बैक आंसर्स को जरूर से लगाएंगे। और आपके लिए जाते आते एक सवाल है, सवाल बहुत सिंपल है कि मुझे बस इतना सा बता दो कि tell me any two factors that increased the readership of the public. कोई भी ऐसे दो फैक्टर्स जिन्होंने पब्लिक की रीडरशिप को यूरोप में इंक्रीज किया, दो फैक्टर्स को आप आंसर दे सकते हैं कमेंट सेक्शन में। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय बच्चों, take care and stay tuned with PW.